मेरा नाम है अनिल शर्मा उर्फ अनुराज पंडित। ये नवाब मोहम्मद अली खां।
हेलो एवरीवन, सो मैं काशिफ एक बार फिर से नई वीडियो के साथ आपके लिए हाजिर हूँ और आपको लेके आया हूँ Tonk की Jama Masjid, जो कि है बहुत ज़्यादा पुरानी। तो Tonk के अंदर फर्स्ट नवाब अमीर अली ख़ान ने 1246 में इसको बनवाया था। उसके बाद में ये कंप्लीट हुई थी 1298, जिसको कंप्लीट किया था वज़ीरुद्दौला ने, नवाब वज़ीरुद्दौला ने। तो यार मेरे पीछे देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत मस्जिद होने वाली है। और यार यहाँ पे लोग जब भी Tonk आते हैं तो इसे देखने के लिए आते हैं। फुल इन्फॉर्मेशन के साथ आपको पेश करते हैं Jama Masjid. तो आपको लेके चलते हैं इस खूबसूरत सी मस्जिद के अंदर और दिखाते हैं इसके ऊपर किस तरह से इसको बनाया गया है। तो यहाँ शूज़ हमें उतारने पड़ेंगे और ये इसका मेन एंट्रेंस है। तो इसका मेन एंट्रेंस है, बाकी इसके तीन एंट्रेंस हैं, राइट, लेफ्ट और मिड। तो हम मिड वाले से एंटर हो रहे हैं। तो यार देखिए माशाअल्लाह कितनी खूबसूरत मस्जिद ये बनी हुई है। और यार एक वास्तुकला का बहुत ही खूबसूरत नमूना हम इसे कह सकते हैं। और पहले की जो चीज़ें होती हैं हिस्ट्री से रिलेटेड, उनको देखने में मुझे बड़ा ही मज़ा आता है और उम्मीद करता हूँ आपको भी देखने में मज़ा आता होगा। तो यार मैं आपके इसकी मीनारें बिल्कुल करीब से दिखा देता हूँ। तो यार अब आपको लेके चलते हैं इसके अंदर, ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाएंगे। और यार बहुत खूबसूरत इसकी पेंटिंग्स हैं। सुभान अल्लाह, यार कितना खूबसूरत झूमर लगा हुआ है, देख सकते हैं माशाअल्लाह। तो ये है यार Tonk की बहुत ही खूबसूरत Jama Masjid माशाअल्लाह। तो यार रिनोवेशन का काम भी इसका चलता रहता है और शायद अभी रिसेंटली इसको रिनोवेट किया है, कुछ ऐसा सुनने में आया है कि रिनोवेशन हुआ है। तो यहाँ पे इमाम साहब बैठ के तकरीर वगैरह करते हैं और खुतबा फ्राइडे को या अदर खुतबाज जो होते हैं वो यहाँ पे पढ़े जाते हैं।
तो दिखा देता हूँ किस तरह से इसमें नक्काशी हुई है। ये देखिए यार, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ये कंफर्म गोल्ड का ही वर्क है, तो मुझे डाउट था बट यार कंफर्म हुआ है कि ये गोल्ड प्लेटेड वर्क है, पूरा सोने के पानी से काम किया गया है इस मस्जिद के ऊपर। और देख सकते हैं माशाल्लाह यार, बहुत खूबसूरत मिंबर है इसका। झूमर जो देख रहे हैं ये बाद में लगाया गया है। और इस मस्जिद पे जो नक्काशी हुई हुई है वो यार बहुत खूबसूरती से की गई है, बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत है यार। और इसके गेट्स आप देख सकते हैं, लकड़ी के उस ज़माने के कितने मजबूत गेट हैं जो आज तक उसी हालत में है। हाँ, थोड़ा बहुत रंग रोगन ज़रूर किया गया है इन पर, यहाँ काफ़ी मजबूती के साथ इनको बनाया गया है। और आपको दिखाते हैं एक हौज़ जहाँ पे वज़ू किया जाता है, आप अपने आप को पाक साफ़ करके धो करके नमाज़ पढ़ी जाती है। तो यार ये है यहाँ का वज़ू खाना, इन बैठने के लिए बनाई गई है इस तरह से। और इन पिलर्स की आप मजबूती देख सकते हैं, कितना ज़्यादा बड़ा साइज़ है इन पिलर्स का जिनके ऊपर ये बिल्डिंग टिकी हुई है। तो बहुत बड़े पिलर्स हैं यार, काफ़ी अच्छी हाइट पे ही बनी हुई है। जो मिनारेट्स हैं अपने आप में बहुत खूबसूरत है। तो इसके पास में एक छत है। तो यार ये कुआं बना हुआ है यहाँ पे, जो शायद बहुत ज़्यादा लोगों को मालूम, जो Tonk के लोग हैं उनको तो पता है, बट बाहर से आने वालों को शायद ये चीज़ नहीं पता है। तो इस जगह का नाम है बड़ा कुआं। बड़ा कुआं इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे वाकई में एक कुआं है जो कि बहुत बड़ा था अपने आप में। तो it used to be a well, but अभी भी शायद ये बना हुआ है। देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे जो पानी का इंतज़ाम है वो पूरा इसी कुएँ से शायद आता है। बट मैं इसकी आपको मीनारे पास से दिखा देता हूँ। तो ये थी Tonk शहर की सबसे पुरानी Jama Masjid. तो यार उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छी लगी होगी। साथ ही साथ नवाब साहब ने एक मंदिर भी बनवाया था, सिर्फ मस्जिद ही नहीं बनवाई थी, एक मंदिर का भी निर्माण करवाया था। तो उस मस्जिद के साथ साथ आपको दिखाएंगे मंदिर भी। रघुनाथ जी का वो मंदिर है और आपको वो मंदिर दिखाएंगे। तो ज़ोहर का और टाइम हो चला है, तो हम फटाफट से बाकी चीज़ें देखते हैं। तो यार ये है इसका साइड वाला गेट, और यार मस्जिद के चारों तरफ दुकानें बनी हुई हैं, और ये रोड जहाँ से हम आए थे अभी। अब आपको लेके चलते हैं रघुनाथपुरी मंदिर। मैंने आपको बताया था मस्जिद के साथ साथ नवाब साहब ने एक मंदिर का भी निर्माण करवाया था, जो कि है रघुनाथ जी का मंदिर। तो यहाँ से उसका रास्ता है, तो आपको लेके चलते हैं अंदर। और यहाँ पे एक बाज़ार भी है, तो बाज़ार के साथ साथ इसको बाज़ार को कहते हैं तख्ता मार्केट। तो लेके चलते हैं आपको इसके अंदर। यह है इसका गेट, मेन एंट्रेंस।
पड़ खुल जाता तो मजा आ जाता आपको।
अरे यार, तो ये रघुनाथ जी का मंदिर। और अंकल आप थोड़ा सा बताएंगे मंदिर के बारे में?
बहुत पुराना मंदिर है साहब, ये Jama Masjid बनी है ना, उसकी नींव और इनकी नींव बराबर है।
हाँ हाँ,
नवाब साहब ने बनवाया था
अच्छा, जो एक सेकंड आपकी आवाज़ शायद नहीं आई, एक बार दोबारा बोले,
नवाब साहब ने बनवाया था इनको।
हाथ में लेके बोले।
हाँ
नवाब साहब ने ही बनवाया था ये मंदिर और
हाँ, ये नवाब साहब ने बनवाया था मंदिर ये।
Jama Masjid के साथ।
हाँ, Jama Masjid की नींव और इसकी नींव एक ही दिन बनी थी, दोनों की।
अच्छा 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 जी।
हाँ
और जो पंडित जी हम आए जयपुर से, सिर्फ इस वीडियो, मतलब एक वीडियो हमारे यूट्यूब पे चैनल है।
अच्छा, यूट्यूब पे।
हाँ जी हाँ जी। तो हम उस पर दिखाना चाहते हैं लोगों को कि यहाँ पे इतना पुराना मंदिर है, कई लोग जानते नहीं हैं, तो हम उन्हें बताना चाहते हैं कि
हाँ, ये
हाँ, नहीं बहुत पुराना मंदिर है, तो बहुत पुराना मंदिर है साहब।
हमारा एक चैनल है और
210 साल पुराना मंदिर है। ये मस्जिद और ये मंदिर का डोबा एक दिन लगा था, नींव एक दिन रखी थी।
हाँ तो
टाइम पे क्या है, समतल ज़मीन थी, उसके मस्जिद के और मंदिर के दरमियान 100 मीटर का फासला रखा गया था ज़मीन
फासला है।
तो ये अपने Tonk की एक पहचान थी गंगा जमुना संस्कृति।
उसके। हाँ, गंगा जमुनी की तहजीब के बेमिसाल, दोनों चीज़ें बेमिसाल है।
ये लोगों में तो आज भी प्रेम है, मिसाल है
गंगा जमुना की तो मिसाल है। यहाँ पे हिंदू मुसलमान भाई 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 की तरह रहते हैं।
लोगों में आज भी।
हर त्यौहार को जोर शोर से, हर जोर शोर से मनाते हैं हर त्यौहार को, चाहे वो दीपावली हो, ईद हो, वो लियो, सबके एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं।
तो देखिए गाइड साहब, हमारे जो पंडित जी हैं उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है। तो पंडित जी एक बार आप हमारे लोगों से अपील करना चाहेंगे कि हमें किस तरह रहना चाहिए, आपस में मिलकर रहना चाहिए, कैसे रहना चाहिए?
बस भाईचारे का संदेश है, हिल मिल के रहो यहाँ तो बस ये है कि अपन की जन्मभूमि यही है, इसी के लिए जीना है, इसी के लिए मरना है अपन को, तो
बिल्कुल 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 बिल्कुल,
वतन के लिए जीना है अपन को। तो
बहुत बढ़िया। तो यार पंडित जी ने बहुत अच्छी बात कही है और आपको दिखाते हैं मंदिर।
मीनाकारी का सोने का काम हो रहा है।
तो यहाँ पे भी जो है सोने का काम हुआ हुआ है इसके ऊपर भी, तो इस मंदिर पे भी सोने का काम हुआ हुआ है, आप देख सकते हैं। तो यार उस ज़माने में बहुत ज़्यादा मतलब बड़ी बात है यार, सोने का काम जिस पे आज भी मौजूद है, पूरी सोने की नक्काशी है ये।
हाँ, सारी लाइट
मेरा नाम है अनिल शर्मा उर्फ अनुराज पंडित। ये नवाब मोहम्मद अली खां, अमीर खां, अमीर दौला, वो हमें कोटपुर से लाए थे।
हमारे
और ये मंदिर और ये मस्जिद की एक दिन की नींव लगी हुई है।
और किसने किसने बनवाई थी मस्जिद और मंदिर?
हैं?
मंदिर और मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था?
अमीर दौला ने।
अच्छा, दोनों साथ में बने थे।
1800 समथिंग की बात है ये।
अच्छा अच्छा,
इसका पूरा वो सादिक अली खान जो हैं, जिन्होंने किताब लिखी है, उसमें पूरा लेख है। मैं पंडित और पठान के नाम से मशहूर था। हम
हाँ जी बताइए।
पठान साहब के द्वारा बनाया हुआ मंदिर है, इसलिए मेरा नाम है अन्नू पंडित और पठान। पंडित और पठान के नाम से मशहूर था मैं। नवाब साहब भी जब मेरे पगड़ी का दस्तूर हुआ था, मेरे पिताजी जब गुजरे थे तो एक मोहर सोने की दे के गए थे इस्माइल अली खां जी।